नमस्ते दोस्तों, PHARMA NOTES की इस वीडियो लेक्चर में आप सबों का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम वन लाइनर के पार्ट 33 को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम classification of enzymes को बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे दोस्तों। तो चलिए आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, एंजाइम को क्लासीफाई किया गया है अलग-अलग सिक्स क्लासेस में, तो उन सिक्स क्लासेस का इनिशियल लेटर को लेकर के ये वर्ड बनता है दोस्तों, OTHLIL। तो इसी वर्ड को याद रख के हम सारे सिक्स क्लास को याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए OTHLIL है, तो ये ओ से बनता है Oxidoreductase एंजाइम क्लास, फिर टी से बनता है transferase एंजाइम क्लास, एस से बनेगा हाइड्रोलेज एंजाइम क्लास, एल से बनता है Lyases एंजाइम क्लास, फिर ये आई से बनेगा isomerase और एल से बनता है लाइगेजेज वाला क्लास। ठीक है, तो इस वर्ड को याद रखिएगा OTHLIL, हर एक क्लास आपको यहाँ पे याद आ जाएगा। अब समझते हैं हर एक क्लास को, enzymes के और उसके एग्जाम्पल्स को भी वहीं पे हम, अ, याद रखने की कोशिश करेंगे कोई ट्रिक्स के सहारे। तो देखिए फर्स्ट जो क्लास है हमारा वो है Oxidoreductase। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जहाँ पे भी कहीं ऑक्सीडेशन हो या फिर रिडक्शन हो, इस तरीके के रिएक्शन में जो एंजाइम इन्वॉल्व होता है उनको Oxidoreductase एंजाइम कहेंगे। हमें यहाँ पे ऑक्सीडेशन क्या होता है और रिडक्शन क्या होता है ये अगर पता हो तो हम आसानी से उन enzymes को यहाँ पे क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के तौर पर समझेंगे इसे। ऑक्सीडेशन मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, है ना, डी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को निकाल देना या फिर ऑक्सीजन को ऐड करना। और रिडक्शन का मतलब इससे विपरीत होता है, जैसे रिडक्शन यानी एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या फिर ऑक्सीजन को निकाल देना, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन को रिडक्शन बोलते हैं। तो इस तरीके के एंजाइम जब आएंगे तो वो हम इस क्लास में, अ, इसे रखेंगे Oxidoreductase में। जैसे alcohol dehydrogenase, अल्कोहल से हाइड्रोजन को निकाला जा रहा है यानी उसका क्या किया जा रहा है, ऑक्सीडेशन किया जा रहा है ना। फिर cytochrome oxidase, साइटोक्रोम को ऑक्सीजन ऐड किया जा रहा है तो ऑक्सीडेज हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी एंजाइम को हम यहाँ पे, अ, रख सकते हैं जो ऑक्सीजन, ऑक्सीडेशन या फिर रिडक्शन रिएक्शन में इन्वॉल्व हो। फिर बात करते हैं यहाँ पे transferase क्लास, सेकंड जो OTHLIL वर्ड है उसमें सेकंड जो वर्ड है टी, टी से बनता है transferase. इसमें नाम में ही है कि यहाँ पे कोई ना कोई ग्रुप को ट्रांसफर किया जा रहा है इस रिएक्शन में, है ना। तो इसके वर्ड के स्टार्ट में, है ना, प्रीफिक्स में क्या लगा होता है, ट्रांस लगा होता है जनरली। तो यहाँ पे देखिए ट्रांस अमाइनेज यानी अमाइनो ग्रुप को कहीं ना कहीं ट्रांसफर किया जा रहा है। फिर ट्रांस मिथाइलेज, मिथिल ग्रुप को ट्रांसफर किया जा रहा है, तो ये transferase में आएंगे। लेकिन यहाँ पे ये दो अलग थोड़े एग्जाम्पल है, इसको याद रखना यहाँ ज़रूरी है। ये transferase में आएंगे दोस्तों, ठीक है। इसमें देखिए phosphorylase, फॉस्फोरस को रिलीज किया जा रहा है यानी ट्रांसफर किया जा रहा है, ठीक है। तो इससे याद रखिएगा ये transferase क्लास में आएगा। और hexokinase, ठीक है, ये काइनेज यानी स्पीड पकड़ता है, और hexokinase मतलब कोई सिक्स कार्बन, वाला जो कंपाउंड है उसमें जब हम फास्फोरस को ट्रांसफ़र करते हैं तो ये hexokinase वाला एंजाइम हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, तो ये transferase में ही आएगा, hexokinase को याद रखिएगा, ठीक है। फिर बात करेंगे हमारे नेक्स्ट क्लास की, जो है OTHLIL वर्ड से तीसरा वर्ड हमारा जो है एच, तो उससे बनता है hydrolases, ठीक है। तो इसके नाम में देखेंगे तो हाइड्रोलिसिस है, तो यहाँ पे क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है यूजिंग वाटर मॉलिक्यूल, तो एडिशन ऑफ वाटर करके हम उस मॉलिक्यूल को ब्रेकडाउन करते हैं, हाइड्रोलाइसिस करते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल कौन से आएंगे, देखिए lipase आएगा, ठीक है। lipase को याद रखने के लिए हम बोलेंगे लिप से पानी पिया, तो ये पानी वाला जो है ना हमें याद दिलाएगा, ये हाइड्रोलिसिस वाला एग्जाम्पल है, hydrolases क्लास में आएगा। फिर choline esterase, ठीक है, ऐसे बोलना है कि, अ, कोई चोली है जो पानी से भीगी है, चोली पानी से भीगी, भीगी है, तो ये choline esterase याद आएगा, जो भीगी है तो पानी से भीगी है तो हाइड्रोलिसिस, hydrolases क्लास में आएगा। फिर pepsin, अ, पेप्सी पीने के लिए यूज़ करते हैं ना, तो फिर से पानी आएगा तो pepsin यहाँ पे आ गया। urease, urease हमें पता है यूरिन में जो वाटर होता है, तो ये हाइड्रोलिसिस में आएगा, इसे रखना है। बस ये ट्रिक्स के ज़रिए दोस्तों इसे याद रखना है कि ये हाइड्रोलिसिस क्लास में आएगा। फिर एसीपी और एएलपी यानी एसिड फॉस्फेटेजेस और alkaline phosphatase, तो एसिड बेस वाले रिएक्शन में हम लिखते हैं ना ब्रैकेट में एक्वियस सॉल्यूशन, तो एक्वियस से पानी याद आएगा, फिर यह हाइड्रोलिसिस क्लास में आपने रख देना है ACP ALP, acid phosphatase alkaline phosphatase, ठीक है। तो ये सारे enzymes hydrolysis क्लास में रखिएगा, lipase, cholinesterase, pepsin, urease, ACP और एएलपी, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीन क्लास हो गए दोस्तों, आगे बाकी बचे हुए तीन क्लास को डिस्कस करेंगे। और हाँ, हमारे PHARMA NOTES की पीडीएफ मेंबरशिप को आज ही ज्वाइन करना है बाय कंट्रीब्यूटिंग थाउजेंड रुपीज़ हमारे चैनल के लिए, बाय पेटीएम या फिर फ़ोन पे से हमारे इस मोबाइल नंबर को यूज़ करके eight zero eight seven double three nine six four eight पर। और कोई भी क्वेरी के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं दोस्तों। और जैसे ही आपका कंट्रीब्यूशन होता है आपको हमारे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल से लिंक किया जाएगा, जहां पे आपको ये सारा मटेरियल पीडीएफ के फॉर्म में मिलता रहेगा दोस्तों। और हाँ, हमारा एक और यूट्यूब चैनल है नीट साइंस स्कॉलर, तो जो भी लोग RRB, ESIC जैसे PHARMACIST एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उनके लिए यहाँ पे प्रिपरेशन करना और भी, अ, थोड़ा अच्छा रहेगा, स्कोर काफ़ी इम्प्रूव होता है, क्योंकि वो लोग जो है बेसिक साइंस पर भी फोकस करते हैं। तो आप लोगों ने इस चैनल को भी ज्वाइन करना है। और हमने इसका जो पीडीएफ, अ, फॉर्मेट है नीट साइंस स्कॉलर्स का, उसे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल किया है। तो आपने टेलीग्राम चैनल पे नीट साइंस स्कॉलर्स को भी जाकर के सब्सक्राइब करना है टेलीग्राम पे, वहाँ पे आपको इसके पीडीएफ मटेरियल मिलता रहेगा दोस्तों। और जो भी, अ, आपके कोई पहचान वाले हो जो नीट का प्रिपरेशन कर रहे हो, उनके साथ में भी इस चैनल को आपने शेयर करना है, क्योंकि हम यहाँ पे भी हमारा बेस्ट देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अगले क्लास की तरफ बढ़ते हैं एंजाइम के।
देखो ये लेक्चर जो है लेंदी तो हो रहा है, लेकिन आप ट्रस्ट मी आपको इसे बाद में करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब कुछ याद रहेगा दोस्तों। फिर OTHLIL से हमारा जो लास्ट तीन वर्ड बचे एल आई एल से देखिए तो एल से यहाँ पे लायाजेस क्लास है। लायाजेस यानी क्या होता है, क्लीवेज ऑफ बॉन्ड्स, कोई भी बॉन्ड को ब्रेक कर देना, लायाजेस है ना। तो ये जब ब्रेक होता है तो इसका रिजल्ट होता है कि वहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों। तो इसमें किस टाइप के एंजाइम आते हैं, देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर aldolase, फ्यूमारेजेस, histidase, इस तरीके के एंजाइम्स आते हैं जो ब्रेक होने के बाद में ये कहीं ना कहीं डबल बॉन्ड फॉर्मेशन कराते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा एक ट्रिक्स है, याद रखिए। aldolase को एडोलसेंट बोलिए, fumarase को फीमर बोलिए, जो हमारी फीमर की हड्डी होती है ना, फीमर और थाई की हड्डी होती है जिसे फीमर बोला जाता है, और histidase को हिस बोलिए, हिस। तो इसका एक लॉजिकल सेंटेंस बना लेते हैं, his femur is cleaved in adolescent, adolescent age में ही उसका फीमर टूट गया था। तो हिज से histidase को याद रखिए, फीमर से fumarase, और यहाँ पे क्लीव से यहाँ पे बॉन्ड कहीं ना कहीं ब्रेक हो रहा है, और ये एडोलसेंट से हम aldolase को याद रखेंगे। तो ये ट्रिक्स आपको हेल्प करेगा फटाक से जो भी ये एंजाइम्स है कहाँ रखने हैं, तो ये लायाजेज में क्लास में रखना है दोस्तों। फिर आएगा isomerase वाला क्लास, एल आई एल में से OTHLIL जो था ना, तो ये आइसोमरेजेस होगा। तो इसमें तो कोई याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें आइसोमर्स होते हैं दोस्तों जो एक दूसरे के फॉर्म में कन्वर्ट होते रहते हैं, इंटर कन्वर्टिबल होते हैं। तो इसमें isomerase लगा हुआ होता है, जैसे ट्रायोज फॉस्फेट isomerase जो कीटो isomerase टाइप का होगा, फिर रेटिनॉल isomerase, फॉस्फोहेक्सोज isomerase, तो वो अपने अपने आइसोमर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। आइसोमर्स तो आपको पता है सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है, लेकिन स्ट्रक्चर उनका डिफरेंट होता है, है ना। Same molecular formula but the different structural formula, तो उसे आइसोमर्स बोलते हैं। तो ये आप इजीली याद रखोगे, पहचान पाओगे, सॉर्ट आउट कर पाओगे दोस्तों। नेक्स्ट लास्ट क्लास क्लास है हमारा लाइगेजेस। तो यहाँ लाइगेज का मतलब देखिए टू बाइंड, जोड़ना होता है, कोई चीज़ों को जोड़ना होता है, तो इसे हम लाइगेजेस एंजाइम बोलते हैं, जो जोड़ने के काम आते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ग्लूटामाइन सिंथेटेज, फिर एसिटिल कोए कार्बोक्सिलेज और succinate thiokinase, ठीक है। तो hexokinase के साथ यहाँ कंफ्यूज मत हो जाना। hexokinase में हम फॉस्फोरस को ट्रांसफर कर रहे थे वहाँ पे, और ये थायोकाइनेज है, यहाँ पे कहीं ना कहीं जोड़ने का काम चल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो इसे याद कैसे रखेंगे, देखो ग्लूटामाइन सिंथेटेज, ग्लूटामाइन जब सिंथेटेज कर रहे हैं, ग्लू लगा रहे हैं, ग्लू से, ग्लू किसके काम का आता है, चिपकाने या फिर जोड़ने के काम आता है। तो ग्लूटामाइन सिंथेटेज यहाँ आएगा लाइगेजेस क्लास में। एसिटिल कोए कार्बोक्सिलेज, तो हम जब भी एसिटिल कोए को जोड़ते हैं किस कहीं ना कहीं है ना, तो ये भी लाइगेजेस होता है। फिर succinate thiokinase, हमने देखा है बहुत बार थायो यानी सल्फर होता है, वो कहीं ना कहीं बॉन्डिंग बना लेता है ना, जैसे सिस्टीन में होता है, सिस्टीन अमाइनो एसिड्स में ये यस होता है, थायो बॉन्डिंग होती है, तो वहाँ पे थायोकाइनेज जो है जोड़ने के काम आता है। तो इसी के याद रखिए सक्सी सक्सीनेटी succinate thiokinase है ना, सक्सेसिव कहीं ना कहीं ये बॉन्ड से अटैच करने की आ, तकल्लुफ उठाता है, तो इसे याद रखिएगा थायोकाइनेज। तो ये याद रह जाएगा दोस्तों, ये थायो बॉन्ड बहुत लोगों को पता ही है, है ना। और हाँ, इसमें एक four digit enzyme commission number होता है दोस्तों, इसे भी थोड़ा सा समझ लीजिएगा, कभी क्वेश्चन बन जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। ये फोर डिजिट का होता है। enzyme commission नंबर क्या होता है, ये एंजाइम को एक नंबर दिया जाता है और ये कितना नंबर का होता है, फोर डिजिट का होता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल देखेंगे glutamate synthetase, जिसका दूसरा नाम है एल ग्लूटामेट अमाइनो लाइगेजेस, ठीक है, अभी जो देखा था हमने ग्लू आया ना, तो इसे कैसे दिया जाता है enzyme commission नंबर, देखिए E C six three one two करके इसका ये नंबर है। हमें इसे याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखिए ये फोर डिजिट का enzyme commission number system होता है जो एंजाइम को दिया जाता है। तो ई सी का फुल फॉर्म हो जाएगा enzyme commission, और ये आगे जो चार डिजिट है उनका मतलब देखिए, फर्स्ट डिजिट जो है वो क्लास को इंडिकेट करता है एंजाइम के, सेकंड डिजिट जो है वो यहाँ पे सब क्लास को इंडिकेट करता है, थर्ड डिजिट जो है सब सब क्लास को इंडिकेट करता है, और लास्ट डिजिट जो है फोर्थ डिजिट वो इंडिविजुअल एंजाइम को यहाँ पे हमें बताता है दोस्तों, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, और अगर ऐसा हुआ है तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों, ठीक है। और उन लोगों से मेरी गुजारिश है जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, उसके बाद आने वाले बेल आइकन को भी क्लिक करना है। इससे होगा क्या, आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आपको यूं ही लाभ होता रहेगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए thank you.